सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर एक रूल बता दूँ, ठीक है, और वो रूल लगेगा तब जब आप ट्रायंगल की बात करोगे, ठीक है। ट्रायंगल में क्या होता है, जैसे मान लीजिए कोई भी एक ट्रायंगल है तो इसमें ये वाला एंगल ए है और ए के जो सामने वाली साइड है उसको हमने स्मॉल ए ले लिया। यहाँ पर एक एंगल बी है, बी के सामने वाली जो साइड है वो स्मॉल बी ले लिया। यहाँ पर एक एंगल हमारे पास सी है, सी के सामने वाली जो साइड है उसको हमने स्मॉल सी ले लिया, ठीक है। तो यहाँ पर एक रूल है, वो रूल ये है कि अगर मैं कॉस ए फाइंड करूँ, और ट्रायंगल कोई भी हो सकता है, ठीक है, जरूरी नहीं कि राइट एंगल ट्रायंगल हो, कोई भी ट्रायंगल हो सकता है, ठीक है। तो अगर मुझे कॉस ए चाहिए तो इसको लिखने का तरीका है कि ए के जो सामने वाली साइड है उसको थोड़ी देर के लिए भूल जाइए और करना क्या है, B square plus C square, मतलब इस एंगल जिसका कॉस आप ले रहे हो उस एंगल के जो सामने वाली साइड है उसको भूल जाओ, जो बाकी दो साइड है उनका स्क्वायर करके ऐड करो, फिर जो सामने वाली साइड थी उसका स्क्वायर करके माइनस करो, फिर डिवाइडेड बाय टू और सामने वाली साइड को भूल जाओ, अगल बगल वाली जो साइड है उनको मल्टीप्लाई कर दो। बात समझ में आई? तो इस तरीके से आप कॉस फाइंड कर सकते हो। और ये अभी जब हम वेक्टर का एडिशन सीखेंगे तो वहाँ डायरेक्ट काम आएगा, ठीक है। मैं अभी एक और करके दिखाता हूँ आपको। जैसे मान लो कॉस बी हमें चाहिए, आप बताओ क्या होगा। अगर हमें कॉस बी चाहिए तो बी के सामने वाली साइड छोड़ देंगे, बाकी दोनों का क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, बोलो, और फिर यहाँ पर बी स्क्वायर सब्ट्रैक्ट कर देंगे डिवाइडेड बाय टू। अब सामने वाली साइड को भूल जाओ, अगल बगल वाली जो साइड है उनका मल्टीप्लीकेशन कर दो, क्या ये आएगा। इसी तरह मान लो मुझे कॉस सी चाहिए, मतलब कोई भी एंगल फाइंड करना पड़ सकता है। अगर मान लो मैं कॉस सी फाइंड करूँ, कॉस सी क्या आएगा बताओ, सामने वाली साइड को भूल जाओ, अगल बगल वाली जो साइड है उनका स्क्वायर करके सम कर दो, minus C square divided by two A B, ठीक है। अब आप देखना इसका मैं एप्लीकेशन किस तरीके से करता हूँ अगर मैं दो वेक्टर्स को ऐड कर रहा हूँ, ठीक है, बड़ी आसानी से ही हो जाएगा, ठीक। देखो जैसे मान लो कि मेरे पास यहाँ पर एक वेक्टर है ए वेक्टर, ठीक, और मेरे पास एक दूसरा वेक्टर है बी वेक्टर, ठीक है, ये मेरे पास एक और वेक्टर हो गया बी वेक्टर, और दोनों के बीच में एंगल कितना है, थीटा, ठीक है। तो दो वेक्टर्स हैं मेरे पास जिनके बीच में एंगल है थीटा। अब मैं चाहता हूँ ए वेक्टर और बी वेक्टर को ऐड करना, तो कैसे ऐड करेंगे? सबसे पहले हम फर्स्ट वेक्टर ड्रॉ करेंगे ए वेक्टर, और जहाँ पर ए वेक्टर एंड होगा क्या करते हैं, वहीं से बी वेक्टर ड्रॉ करेंगे। तो ये लो हमने बी वेक्टर ड्रॉ कर दिया। अब मैंने आपको बोला था कि वेक्टर में क्या इंपॉर्टेंट है, स्टार्ट कहाँ से किया और एंड कहाँ पर किया है। तो भाई स्टार्ट आपने यहाँ से किया था, एंड आपने यहाँ पर किया है, तो ये क्या मिल गया, Resultant vector.
आप जरा देख के बताओ एंगल थीटा क्या है। ए वेक्टर की डायरेक्शन और बी वेक्टर की डायरेक्शन के बीच का एंगल थीटा है। इसका मतलब ये हुआ, ध्यान से देखो तो ए वेक्टर की डायरेक्शन तो ये है और बी वेक्टर की डायरेक्शन ये है, तो एंगल थीटा ये होना चाहिए ना। बोलो, ए वेक्टर की डायरेक्शन ऐसे है, बी वेक्टर की डायरेक्शन ये, तो इनके बीच में एंगल थीटा है ना, तो ए वेक्टर की डायरेक्शन ये हो गई, बी की डायरेक्शन ये हो गई, इनके बीच में एंगल थीटा हो गया। देखो समझो एक बार आप, हम्म, इसे मत कर देना थीटा। कई बार बच्चे जल्दी में ये कर देते हैं, ये वाला थीटा बना देते हैं। मैंने क्या बोला, ए वेक्टर और बी वेक्टर के बीच का एंगल थीटा है, यानी ए वेक्टर की डायरेक्शन और बी वेक्टर की डायरेक्शन इनके बीच में थीटा है, डायरेक्शंस के बीच में थीटा है ना। तो इस पॉइंट पर बताओ बी वेक्टर की डायरेक्शन तो ये हो गई, और इसी पॉइंट पर देखो तो ए वेक्टर की डायरेक्शन ये हो गई। मान लो इसी पॉइंट पर मैं दोनों वेक्टर ड्रॉ करूँ तो इस पॉइंट पर बी वेक्टर तो ये और ए वेक्टर ऐसा हुआ ना, तो इनके बीच में एंगल कितना है, थीटा। अब अगला स्टेप देखो, बताओ ये एंगल कितना हो जाएगा, तो कंप्लीट कितना है 180। 180 को आप पाई कह सकते हो, तो अगर ये पूरा 180 है तो अंदर वाला क्या हो, 180 माइनस थीटा, यानी कि पाई माइनस थीटा। जैसे ही ये ट्रायंगल बना, अब डायरेक्ट आप कर सकते हो, आप चाहो तो इसको ट्रायंगल में कन्वर्ट कर लो। कैसे, देखो इसको अगर ट्रायंगल में कन्वर्ट करोगे तो आप कहोगे एक साइड ये है, एक साइड ये है, एक साइड ये है। बताओ ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या हुआ, ए, बी वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या हुआ, बी, और आर वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या हुआ, आर। और बताओ ये वाला एंगल कितना है यहां पर, पाई माइनस थीटा। अब सोचो जो मैं आपको यहां पर सिखाने की कोशिश कर रहा था कि कॉस के अंदर कोई भी एंगल निकाल सकते हैं हम, कैसा भी ट्रायंगल हो। बताओ जरा कॉस पाई माइनस थीटा निकाल सकते हो? बताओ कॉस पाई माइनस थीटा अगर अप्लाई करें तो क्या आएगा, तो आप लिखोगे cos pi minus theta is equal to, सामने वाले को भूल जाओ, अगल बगल वाले का स्क्वायर करो, यानी A square plus B square, फिर जो सामने वाला था उसका स्क्वायर सब्ट्रैक्ट करो, डिवाइडेड बाय टू, अगल बगल वाले को प्रोडक्ट कर दो, है ना, डायरेक्ट आ जाएगा इससे। अब बताओ कॉस 180 माइनस थीटा, तो भाई आपको पता है अच्छे से कि 180 तो यहां हो गया और 180 माइनस समथिंग किया तो आप सेकंड क्वाड्रेंट में आ गए, और सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है, ठीक है भाई, समझ में आ रहा। पाई माइनस थीटा किया तो सेकंड में आ गए, और सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, नेगेटिव होता है, यानी आंसर आएगा माइनस कॉस थीटा। अच्छा कॉस का कॉस ही रहेगा, क्यों? क्योंकि 180 में हॉरिजॉन्टल में चेंज नहीं होता, हॉरिजॉन्टल में ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो चेंज नहीं होता, तो ये हो जाएगा माइनस कॉस थीटा, और ये इधर क्या आ गया, A square plus B square minus R square divided by two A B. अब देखो ये इधर लेके आ जाओ, मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, तो बताओ क्या आ जाएगा, माइनस Two A B cos theta is equal to A square plus B square minus R square. तो बताओ यहाँ से आर स्क्वायर क्या आ गया, A square plus B square, और ये इधर आके ऐड हो जाएगा two A B cos theta. ठीक है, वैसे जनरली ये मेथड बताया नहीं जाता है, समझ रहे हैं, कई बार दूसरे मेथड से करा दिया जाता है, लेकिन ये मेथड आपको थोड़ा जल्दी आंसर देगा और कुछ नया सीखने को मिलेगा। एक तो हमें ये पता चला कि ट्रायंगल जरूरी नहीं कि राइट एंगल ट्रायंगल हो, कैसा भी ट्रायंगल हो कॉस थीटा अप्लाई किया जा सकता है। बोलो समझ आया ना ये? और एक छोटी सी चीज और हमने अप्लाई कर ली है कि cos 180 minus theta minus cos theta, उससे डायरेक्ट आपको आर की वैल्यू मिल गई। अगर आर स्क्वायर इतना है तो आर कितना होगा, रूट और लगा दो तो क्या आ जाएगा, square root of A square plus B square plus two A B cos theta. ठीक है, आप नोट करो फिर आगे बात करते हैं।